प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ पढ़ा यात्रामंगलम् प्रति। पाठांश को हमने समझा, शब्दार्थ को समझा, विभिन्न पदों को हमने समझा। अब जब विभिन्न परीक्षाओं की बात करते हैं तो विभिन्न परीक्षाओं में तरह-तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अभ्यास में जो प्रश्न दिए हैं इनमें से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, पाठ के मध्य से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आइए अभी हम देखते हैं अभ्यास में जो प्रश्न दिए गए हैं उन्हें हल करने का प्रयास करते हैं। अभ्यासः निर्देश। अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। किसी भी प्रश्न का उत्तर देने से पहले निर्देश को पढ़ना और समझना आवश्यक है। निर्देश जो है अधोलिखितानां मतलब नीचे लिखे हुए, प्रश्नानां प्रश्नों के, उत्तराणि उत्तर, संस्कृत भाषया लिखत संस्कृत भाषा में लिखो। अर्थात अभी यहाँ जो प्रश्न दिए जा रहे हैं उनके उत्तर संस्कृत भाषा में लिखने के लिए कहा जा रहा है। लेकिन आवश्यक नहीं कि परीक्षा में भी प्रश्न ये ही हों और उनके उत्तर संस्कृत में ही लिखने के लिए कहा जाए। हो सकता है किसी परीक्षा में इन्हीं प्रश्नों के उत्तर हिंदी में लिखने के लिए भी कहा जा सकता है। इसलिए हम इन प्रश्नों के उत्तर संस्कृत और हिंदी दोनों में तैयार करेंगे। तो आइए प्रश्नों को लेते हैं। प्रश्न है, पहला प्रश्न, क मंगलयानम कुतः विमुक्तम। मंगलयानम कुतः विमुक्तम अर्थात मंगलयान कहां से छोड़ा गया, ये इसका हिंदी अर्थ है। उत्तर क्या होगा? तो उत्तर होगा कहां से छोड़ा गया था? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, श्री हरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से छोड़ा गया था। तो उत्तर लिखेंगे। देखिए, उत्तर संस्कृत में उत्तर लिखने का बढ़िया सरल तरीका है। जहां पर प्रश्नवाचक शब्द है वहां पर उत्तरवाचक शब्द को आप स्थापित कर दीजिए, आपका उत्तर हो जाएगा। इस प्रश्न में प्रश्नवाचक शब्द क्या है? कुतः। तो कुतः के स्थान पर आपको उत्तरवाचक शब्द स्थापित करना है और शेष चीजों को आपको यथावत रखना है। हाँ, ध्यान यह रखना होगा कि जो प्रश्नवाचक चिन्ह है वाक्य में उसको क्या करना है आपको, अब उत्तरवाचक अर्थात पूर्ण विराम यहाँ आपको लगाना होगा। तो उत्तर लिखेंगे मंगलयानम श्रीहरिकोटायाः सतीश धवनांतरिक्ष केंद्रात विमुक्तम। अर्थात मंगलयान श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से विमुक्तम छोड़ा गया। यहाँ से ही छोड़ा गया था जी। तो बस यही करना है आपको, और कुछ नहीं है। तो संस्कृत में भी उत्तर तैयार करना है और हिंदी में उत्तर तैयार करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है ख। कह देशः स्वकीये प्रथम प्रयासे मंगल ग्रह कक्षम अलभत। कह देशः कौन से देश ने स्वकीय अपने प्रथमे प्रयासे पहले प्रयास में मंगल ग्रह कक्षम अलभत, मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त कर लिया। यह प्रश्न है। तो पाठ हमने पढ़ा है, उत्तर क्या होगा? बिल्कुल सही, भारत, भारत देश। तो उत्तर लिखेंगे। तो देखिए इस प्रश्न में प्रश्नवाचक शब्द क्या है? प्रश्नवाचक शब्द है कह। तो कह के स्थान पर आपको भारत देश ये लिखना है। फिर आपको शेष चीजों को यथावत रखना है। तो उत्तर लिखेंगे भारत देश स्वकीय प्रथमे प्रयासे मंगल ग्रह कक्षम अलभत। भारत देश ने अपने पहले प्रयास में मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त कर लिया। इतना लिखना है, हो गया उत्तर आपका। अगला प्रश्न लेते हैं। ग, भारतस्य मंगल कार्यक्रमे कति धनानि व्ययीभूतानि। हिंदी होगा इसका, भारत के मंगल कार्यक्रम में कितना धन व्यय हुआ? कितना धन व्यय हुआ था? बिल्कुल सही, 450 करोड़। लेकिन इसको आपको संस्कृत में लिखना है। तो उत्तर लिखेंगे, भारतस्य मंगल कार्यक्रमे पंचाश पंचाशत चतुशतोत्तर कोटि धनानि व्ययीभूतानि। भारत के मंगल कार्यक्रम में 450 करोड़ रुपये व्यय हुए। तो कति यह प्रश्नवाचक शब्द है, इसके स्थान पर आपको क्या लिखना है? पंचाशत चतुशतोत्तर कोटि, इतना आपको लिखना है और शेष चीजों को यथावत रखना है। तो संस्कृत में भी उत्तर लिखना आना चाहिए आपको और हिंदी में भी उत्तर लिखना आना चाहिए। अगला प्रश्न लेते हैं। घ, कतिधा मंगलयानस्य मार्गः परिवर्तितः।
कतिधा का मतलब होता है कितनी बार। मंगलयानस्य मंगलयान के मार्ग परिवर्तितः, मार्ग बदला गया। कितनी बार मंगलयान के मार्ग को बदला गया, यह प्रश्न है। कितनी बार बदला गया था? बिल्कुल सही, सात बार। तो उत्तर लिखेंगे संस्कृत में पहले। कतिधा के स्थान पर आपको करना है? कति के स्थान पर जो संख्यात्मक जानकारी कितनी बार किया गया था? सात बार। तो सात को संस्कृत में क्या कहते हैं? सात को संस्कृत में कहते हैं सप्त। तो आपको लिखना है सप्तधा। सप्तधा मंगलयानस्य मार्गः परिवर्तितः। सात बार मंगलयान के मार्ग को बदला गया। ये इस तरह से आप संस्कृत और हिंदी में उत्तर दे सकते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं। ग के के देशाः मंगल ग्रह कक्षम प्राप्तवन्तः। कौन कौन से देश ने मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त किया है? यह इस प्रश्न का हिंदी है। अब इसका उत्तर लिखना है। तो कौन कौन से देश हैं? हाँ, बिल्कुल सही कहा, अमेरिका है, यूरोप संघ है, सोवियत रूस है और भारत। तो उत्तर लिखेंगे, अमेरिका, यूरोप संघ, सोवियत रूस, भारत देश च मंगल ग्रह कक्षम प्राप्तवन्तः। अमेरिका, यूरोप संघ, सोवियत रूस और भारत देशों ने मंगल ग्रह की कक्षा को प्राप्त किया। तो इस तरह से पाठ के आधार पर अभ्यास में जो प्रश्न दिए गए हैं इनके उत्तर इस तरह से लिखते हैं। इसी तरह से पाठ के मध्य से भी यदि कोई प्रश्न बनाया जाए तो इसका उत्तर देना आपको आना चाहिए। तो इसके लिए अभ्यास की आपको आवश्यकता होगी। केवल अभ्यास में जो दिए हुए प्रश्न हैं इन पर हमें निर्भर नहीं रहना है, क्योंकि विभिन्न परीक्षाओं में प्रश्न कहीं से भी पूछे जा सकते हैं। तो पाठ को यदि हम भली भांति समझे हैं तो निश्चित रूप से चाहे प्रश्न जैसा भी हो, जहाँ से भी दिया हो, अभ्यास से दिया हो या पाठ से दिया हो, उसके उत्तर देने में हम समर्थ होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले अभ्यास की ओर। अगला अभ्यास है निर्देश। कोष्ठकात शब्दान चित्वा योजयत, अर्थात कोष्ठात शब्दान चित्वा योजयत, अर्थात कोष्ठक से शब्दों को चुनकर योजयत मतलब जोड़िए या जोड़ी बनाइए या रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये कहा जा रहा है। तो प्यारे बच्चों, एक चीज़ हमको यहाँ ध्यान रखना होगा, कई बार ये होता है कि यदि तीन रिक्त स्थान के प्रश्न दिए गए हैं और तीन विकल्प हैं तो तीनों में से एक एक हमको चयन करना है। लेकिन यदि रिक्त स्थान तीन ही हों और विकल्प अधिक हों, तब हम कहेंगे कि रिक्त स्थान तो तीन ही है, शेष का क्या होगा? तो शेष की चिंता आपको नहीं करना है। जितने रिक्त स्थान हैं उनमें जो उचित विकल्प हैं उनका चयन करके आपको लिखना होगा। तो आइए देखते हैं यहाँ क्या क्या है। तो यहाँ सबसे पहले मंजूषा में दिया हुआ है अंतरिक्षे मावेन भारतस्य अमेरिकायाः भूमौ माम रूसस्य उपकरणानि तैलानि अंतरिक्षान्वेषणस्य विमानयात्रायाः, ये शब्द दिए हुए हैं और इन शब्दों के आधार पर अब जो रिक्त स्थान दिए जा रहे हैं उन्हें देखते हैं और क्रमशः उसकी पूर्ति करते जाते हैं। तो प्रश्न है क, भारतस्य मंगल मिशन इत्यस्य नाम रिक्त स्थान अस्ति। इसका हिंदी होगा भारत के मंगल मिशन इसका नाम खाली स्थान है। तो जो मंजूषा में शब्द दिए हुए हैं अंतरिक्षे मावेन भारतस्य अमेरिकायाः भूमौ माम रूसस्य उपकरणानि तैलानि अंतरिक्षान्वेषणस्य विमानयात्रायाः, इनमें से किसी एक का चयन करके हमें लिखना होगा। तो भारतस्य मंगल मिशन इत्यस्य नाम रिक्त स्थान खाली स्थान है, तो क्या है? तो इसको लिखेंगे माम। तो मंग, भारत के मंगल मिशन का नाम था माम, तो माम अस्ति इति। आगे बढ़ते हैं। ख, मैरिनर नव रिक्त स्थान देशस्य सफलः प्रयासः विद्यते। तो मैरिनर नौ रिक्त स्थान देश का सफल प्रयास है। तो मैरिनर नौ ये कौन से देश का सफल प्रयास है? अमेरिका का, कि रूस का, कि यूरोप संघ का, कि भारत का? तो अमेरिका का। तो उत्तर लिखेंगे मैरिनर नौ अमेरिकायाः देशस्य सफलः प्रयासः विद्यते। मैरिनर नौ अमेरिका देश का सफल प्रयास है। अगला अभ्यास ग, मंगलयानेन सार्धं रिक्त स्थान प्रेषितानि।
मंगलयानेन सार्धम, मंगलयान के साथ रिक्त स्थान प्रेषितानि, खाली स्थान भेजे गए थे। क्या भेजा गया था? तो मंजूषा में जो शब्द दिए हुए हैं उसके आधार पर चयन करना है। कौन? बिल्कुल सही, उपकरणानि। तो उत्तर लिखेंगे मंगलयानेन सार्धम उपकरणानि प्रेषितानि। मंगलयान के साथ में अनेक उपकरणों को भी भेजा गया था। उन उपकरणों में से एक छायाग्राहक भी था, अर्थात कैमरा भी था, जो वहां से मंगल ग्रह की कक्षा में प्रवेश करते समय तरह-तरह की फोटो खींच करके भेज रहा था, छायाचित्र भेज रहा था। घ, मंगलयान कार्यक्रमः समग्र रिक्त स्थान प्रपंचस्य आदर्शभूतः। उत्तर क्या होगा? हाँ, बिल्कुल सही, अंतरिक्ष अन्वेषणस्य। तो मंगलयान कार्यक्रमः, मंगलयान कार्यक्रम समग्र संपूर्ण रूप से अंतरिक्ष अन्वेषणस्य प्रपंचस्य आदर्शभूतः। मंगलयान का कार्यक्रम संपूर्ण रूप से अंतरिक्ष अन्वेषण कार्यक्रम के लिए आदर्श है, आदर्श सिद्ध हुआ है। अगला अभ्यास, ग, मंगल मिशन इत्यस्य साफल्येन रिक्त स्थान भारतस्य प्रभावः उत्कर्षतां प्राप्स्यति। तो मंगल मिशन इसकी साफल्यन सफलता से रिक्त स्थान भारत का प्रभाव उत्कर्षता को प्राप्त करेगा। तो कौन से क्षेत्र में करेगा? तो अंतरिक्ष। तो मंगल मिशन इत्यस्य साफल्येन अंतरिक्षे भारतस्य प्रभावः उत्कर्षतां प्राप्स्यति। अर्थात मंगल मिशन यह कार्यक्रम, इस कार्यक्रम की सफलता से अंतरिक्ष में भारत के प्रभाव और उन्नति, प्रभाव जो है वो उन्नति को प्राप्त करेगा, अर्थात भारत की उन्नति होगी, भारत की प्रतिष्ठा बढ़ेगी, ये कहा गया। अगला निर्देश है, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि हिंदी भाषया लिखत। अब यहाँ जो प्रश्न दिए जा रहे हैं उन प्रश्नों के उत्तर हिंदी में लिखने के लिए निर्देश दिया जा रहा है। तो न केवल इन प्रश्नों के उत्तर हिंदी में अपितु संस्कृत में भी हमें देना आना चाहिए। तो हम दोनों में अभ्यास करेंगे।
आइए प्रश्नों को लेते हैं। प्रश्न क, मंगल मिशन इत्यस्य मार्गस्य परिवर्तने का अवधेयता, अर्थात मंगल मिशन के मार्ग परिवर्तन में क्या ध्यान देने योग्य बात थी, अर्थात क्या चीज था जो ध्यान देना चाहिए था। ये इसका हिंदी है। तो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत और हिंदी दोनों में देने का प्रयास करेंगे। तो आइए सबसे पहले संस्कृत में इसका उत्तर क्या होगा यह देखते हैं। तो मंगल मिशन इत्यस्य मार्गस्य परिवर्तने इयम अवधेयता आसीत्। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न जिस भाषा में होता है उसी भाषा में उत्तर देने का प्रयास करना चाहिए, इसलिए यथासंभव प्रश्न की जो भाषा है उसका पहले उपयोग करें, फिर उत्तर को हमको उसमें समायोजित करना चाहिए। तो इसलिए हमने यही किया यहाँ क्या कि मंगल मिशन इत्यस्य मार्गस्य परिवर्तने इयम अवधेयता आसीत् यत् यानस्य गतिः एतावन् मंदं मा भवेत् येन तत् यानं मंगलस्य अधिकरणे ध्वस्तं भवेत् अथवा यानस्य वेगः एतादृशः तीव्रः न भवेत् येन मंगल कक्षात् बहिः एव अंतरिक्षे विलुप्तम आप्नोतु। अर्थात मंगल मिशन के मार्ग परिवर्तन में यह ध्यान यो-, देने योग्य था कि यान की गति इतनी कम न हो जिससे वह यान मंगल ग्रह के आधार पर ध्वस्त हो जाए अथवा उस यान का वेग इतना अधिक तीव्र भी न हो जिसके कारण मंगल कक्ष से बाहर ही अंतरिक्ष में कहीं विलुप्त हो जाए। अगला प्रश्न है ख, अस्माकं मंगलयानस्य कानि प्रमुखोद्देश्यानि। अस्माकं हमारे मंगलयानस्य मंगलयान के कानि प्रमुखोद्देश्यानि, प्रमुख उद्देश्य कौन-कौन से हैं या क्या-क्या प्रमुख उद्देश्य हैं। तो क्या-क्या प्रमुख उद्देश्य हैं उसके बारे में पूछा जा रहा है। आइए उत्तर देखते हैं। उत्तर है अस्माकं मंगलयानस्य प्रमुखोद्देश्यम अस्ति यत् तत्र जीवनास्तित्वम् अस्ति वा न, तस्य अन्वेषणम् अथवा जीवन योग्यम् अस्ति वा न, तत् सम्यक् पर्यावरणम् अस्ति वा न, तस्य अध्ययनम् इति अस्माकं प्रमुख उद्देश्यमासीत्।
तो हमारे मंगलयान का प्रमुख उद्देश्य मंगल ग्रह पर जीवन के अस्तित्व की खोज करना अथवा जीवन योग्य वहाँ आवश्यक वातावरण है या नहीं, इसका अध्ययन करना। तो ये विभिन्न उद्देश्य रहे हैं। विभिन्न उद्देश्यों में से ये कुछ उद्देश्य हैं जिसकी चर्चा भी हमने इस उत्तर में किया। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ग किमर्थम मंगल कार्यक्रमः समग्र अंतरिक्षान्वेषण प्रपंचस्य आदर्शभूतः। हिंदी होगा, किस लिए मंगल कार्यक्रम समस्त अंतरिक्ष अन्वेषण के शोध कार्यक्रम का आदर्श है? तो किस कारण से शोध का आदर्श है ये? वह इसलिए क्योंकि भारत ने जो पहला प्रयास किया उस प्रयास में ही भारत जो है सफल हो गया। इससे वैश्विक पटल पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ गई। तो उत्तर लिखते हैं, अस्माकं मंगलयान कार्यक्रमः समग्रांत समग्रांतरिक्षान्वेषणस्य शोध कार्यक्रमस्य आदर्शभूतः। यतः अस्य साफल्येन भारतस्य प्रभावः उत्कर्षतां प्राप्नोत्। अनेन च अंतरिक्ष व्यवसायस्य अवसरोपि भविष्ये आयास्यति। पुस्तक की भाषा में उत्तर देने का प्रयास किया गया। तो हमारा मंगलयान कार्यक्रम समस्त अंतरिक्ष अन्वेषण और शोध कार्यक्रमों का आदर्श स्वरूप है, क्योंकि इसकी सफलता से भारत का प्रभाव बढ़ा है और इससे भविष्य में अंतरिक्ष संबंधी रोजगार के अवसर भी प्राप्त होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है घ, अंतरिक्षे अन्वेषणायाः संस्थायाः विषये लिखत। अंतरिक्ष में अन्वेषण संस्था के विषय में लिखिए, ये कहा जा रहा है। अर्थात अंतरिक्ष में जो अन्वेषण के लिए संस्थाएं हैं उन संस्थाओं के की जानकारी चाहिए गई है यहाँ। तो उत्तर लिखते हैं, अंतरिक्ष अन्वेषण संस्था याः नाम इसरो इति अस्ति। अस्य मुख्यालयं बेंगलुरु नगरे अस्ति। अंतरिक्ष संबंधी प्रविधिम उत्पादनम अन्वेषणमस्याः संस्थायाः प्रमुख कार्यमस्ति।
तो हमारे अंतरिक्ष अन्वेषण संस्था का नाम इसरो है और यह बेंगलुरु नगर में स्थित है। अंतरिक्ष संबंधी तकनीकी उत्पादन और खोज इसका प्रमुख कार्य है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है ग, ग्रह परिवारे मंगल ग्रहस्य का स्थिति। ग्रह परिवार में, सौरमंडल में मंगल ग्रह की क्या स्थिति है, यह पूछा गया है। तो उत्तर क्या होगा? उत्तर है ग्रह परिवारे मंगल ग्रह रक्त ग्रहोपि कथ्यते। एषः पृथ्वी ग्रह समं प्रतिभासते। तत्र जीवनास्तित्वम् अथवा जीवनयोग्यं सम्यक पर्यावरणम् अस्ति अथवा नास्ति, ऐसा स्थितिः शोधन स्थितौ एव वर्तते। ग्रह परिवार में मंगल ग्रह को रक्त ग्रह भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसका वर्ण जो है वह रक्त दिखाई देता है। यह पृथ्वी ग्रह के समान ही प्रतीत होता है और वहां पर मंगल ग्रह पर जीवन का अस्तित्व है अथवा नहीं है, जीवन योग्य आवश्यक पर्यावरण है या नहीं, यह निश्चित रूप से शोध का विषय है। अगला अभ्यास निर्देश। पाठे प्रयुक्ताः संख्या संस्कृते विलिख्य तदुत्तरवर्ती संख्या अपि लिखत। प्यारे बच्चों, यहाँ जो प्रश्न किया गया है वह यह है कि पाठ में प्रयुक्त जो संख्या हैं उन्हें लिखिए और उसके आगे की संख्या को भी लिखिए। पाठ में अनेक संख्याएं आई हैं, उन संख्याओं को चिन्हांकित करना है, लिखना है। लिखने के बाद उत्तरवर्ती, उत्तर मतलब बाद, उसके बाद क्या संख्या आता है, उन संख्याओं को संस्कृत में लिखने का निर्देश दिया गया है। उदाहरण, उदाहरण भी बताया, यथा जैसे 20 संस्कृत में कहते हैं विंशति। अब इसके उत्तरवर्ती संख्या क्या होगा? उत्तरवर्ती संख्या है 21। 21 को कहा जाता है एक विंशति। तो जैसे 20 के उत्तरवर्ती संख्या है एक विंशति और पूर्ववर्ती कहा जाए तब क्या होगा? पूर्ववर्ती का तात्पर्य होता है इसके पहले की संख्या। जैसे 20 कहा गया है, 20 के पूर्ववर्ती संख्या क्या होगा? 19। तो 19 को क्या कहेंगे? एकोनविंशति।
या नवदश भी कहेंगे, या ऊनविंशति भी कहते हैं। उन्नीस की जो संख्या है, या कहें कि जिसमें एक कम होता है, जो दहाई वाला अंक होता है उसमें जो एक कम है उसके लिए जैसे 19 है, 29 है, उनचालीस है, इसके लिए क्या करते हैं, इसको तीन तरह से कह सकते हैं। एक जैसे 20 कहते हैं तो 20 को विंशति कहते हैं, तो उसमें एक कम है इसलिए एकोन विंशति, या कहेंगे एक न्यून है तो एकोन, उसके लिए कहेंगे एक कम है इसलिए ऊन विंशति ये भी कहेंगे। और या 10 और 9 इति 19, तो उसको क्या कहेंगे, नौ दस, ऐसा भी कहेंगे। तो यहाँ पर पूर्ववर्ती संख्या की चर्चा नहीं की गई है, पूछा गया है उत्तरवर्ती संख्या। तो आइए हम उन उत्तरवर्ती संख्याओं का अभ्यास करेंगे। तो कौन-कौन सी संख्याएं दी हुई हैं? संख्या दिया हुआ है इक्यावन, इक्यावन को कहा जाता है एक पंचाशत, तो इससे उत्तरवर्ती संख्या क्या है, बावन। तो बावन को क्या कहेंगे? बावन को कहेंगे द्विपंचाशत या द्वापंचाशत। अगली संख्या है इक्कीस, इक्कीस को कहा जाता है एक विंशति, तो इक्कीस के आगे की संख्या क्या है? इक्कीस के आगे की संख्या है बाईस, तो बाईस को क्या कहेंगे, द्वाविंशति। ही। अब अगली संख्या है उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर यह संख्या है, इसको संस्कृत में क्या कहेंगे? इसको संस्कृत में कहते हैं नव दस शतोत्तरैक सप्तति। अब इसके आगे की संख्या क्या है, उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ बहत्तर। अब इसको संस्कृत में क्या कहेंगे? तब इसको संस्कृत में कहेंगे नव दस शतोत्तर द्विसप्तति है, एक सप्तति द्विसप्तति हो गया। तो नव दस शतोत्तर द्विसप्तति इति उन्नीस सौ बहत्तर। अगली संख्या है चार सौ पचास, चतुशतोत्तर पंचाशत। इसके आगे की संख्या क्या होगा? इसके आगे की संख्या है चतुशतोत्तर एक पंचाशत, अर्थात चार सौ इक्यावन। तो प्यारे बच्चों, इस तरह से जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं इनके उत्तर हम दे सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है निर्देश, कह केन संबद्धः अस्ति वाक्यम लिखत। कौन किससे संबद्ध है यह वाक्य लिखना है। तो यहाँ पर जैसे हम उचित संबंध कहते हैं वैसा उचित संबंध है। तो एक खंड में कुछ शब्द दिए हुए हैं, वैज्ञानिक नाम है, और इसके साथ में वो किस कारण से उससे संबद्ध हो सकता है इसके विषय में बताया गया है। तो यहाँ पर हमको क्या करना है, उचित संबंध बनाना है या कहें कि सही जोड़ी बनाना है। तो एक खंड में जैसे कि लिखा हुआ है इसरो, क्रमांक दिया है पहले तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और उसके साथ में फिर खंड में नाम दिया है इसरो, माम, मैरिनर नौ, मावेन, P S L V C, पंचविंशति, नासा, हरि हरिकोटा, मीथेन, ये एक खंड में नाम दिया है। दूसरे खंड में जो नाम दिए हुए हैं वे हैं ध्रुवीयोपग्रहस्य प्रक्षेपक यानम। फिर लिखा है राष्ट्रीय वैमानिकी अंतरिक्ष प्रबंधनम च। फिर अगला शब्द है जीवनास्तित्व सूचकम। अगला शब्द है नासया निर्मितम शोधयानम। अगला शब्द है भारतीयांतरिक्ष अनुसंधान संगठनेन। अगला शब्द आया सतीश धवनांतरिक्ष केंद्रेण। फिर अगला शब्द है प्रथमः सफलः प्रयासः। फिर अगला शब्द आया मार्स आर्बिटन मिशन इत्यनेन। तो ये शब्द हैं, इनके साथ में इनकी जोड़ी बनाना है। तो इसरो, इसरो के साथ में किसकी जोड़ी बनेगी? तो इसरो यह जो शब्द है यह भारत का अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन केंद्र है, तो उसके लिए प्रसिद्ध है। तो इसरो के साथ में हम जोड़ी बनाएंगे भारतीयांतरिक्ष अनुसंधान संगठन। माम, माम के साथ में जोड़ी बनेगा मॉस ऑर्बिटर मिशन इत्यनेन। मैरिनर नौ, इसके साथ जोड़ी बनेगा प्रथमः सफलः प्रयासः। मावेन, मावेन के साथ में जोड़ी बनेगा नासया निर्मितम शोधयानम। इसी तरह से P S L V C पंचविंशति ध्रुवीयोपग्रहस्य प्रक्षेपक यानम। नासा राष्ट्रीय वैमानिकी अंतरिक्ष प्रबंधन च हरिकोटा सतीश धवनांतरिक्ष केंद्रेण मीथेन जीवनास्तित्व सूचकम। तो इस तरह से पाठ में जो दिए हुए अभ्यास हैं इनको हमने हल करने का प्रयास किया। निश्चित रूप से आप इसको भलीभांति समझ पाए होंगे और ये जो अभ्यास हमने किया केवल ये पर्याप्त नहीं है, इसी तरह के और भी अन्य प्रश्न जो है पाठ से पूछे जा सकते हैं। तो इसके लिए आपको निरंतर अभ्यास करने की आवश्यकता होगी। आप गंभीरता से पाठ को पढ़ें तो निश्चित रूप से पाठ से किसी भी तरह का प्रश्न दिया जाएगा उसको आप हल करने में समर्थ होंगे। और साथ ही प्यारे बच्चों, हमने पाठ पढ़ा YATRAMANGLAM प्रति। यह पाठ हम में वैज्ञानिक अभिरुचि उत्पन्न करने में सहायक है और साथ ही साथ जो भारत की वैज्ञानिक प्रगति है इसके विषय में भी हमने जानकारियां प्राप्त की। निश्चित रूप से आप सभी इन वैज्ञानिक प्रगतियों से परिचित हुए होंगे और आपके मन में भी इसी तरह की नई-नई चीज़ों को जानने की या वैज्ञानिक बनने की उत्कंठा जागृत हुई होगी। तो निश्चित रूप से हमारा यह पाठ YATRAMANGLAM प्रति इस दृष्टि से यदि ऐसा करने में सफल हुआ तो यह पाठ हमारा पढ़ना सार्थक होगा। तो अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।